Hello everyone, how are you all. आज हम लोग बहुत important topic figure of speech यानी हिंदी में अलंकार के बारे में जानते हैं। Figure of speech is a figurative language that is a language to draw a picture mentally to convey the message clearly. तो इसमें हम figure of speech में कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं जिससे प्रोज की या पोइट्री की शोभा बढ़ जाती है। इन शब्दों को लिखने से जो अर्थ होता है प्रोज या पोइट्री का वो बढ़ जाता है। इसे हिंदी में अलंकार कहते हैं और इंग्लिश में figureofspeech कहते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस लेसन में हम आपको सात प्रकार के figureofspeech के बारे में बताएंगे। तो आइए देखते हैं वे सात प्रकार के figureofspeech कौन-कौन से हैं। आइए जानते हैं सात प्रकार के मुख्य figureofspeech कौन-कौन से हैं। पहला है simile, सेकंड है metaphor, तीसरा है personification, fourth hyperbole, five apostrophe, six oxymoron और सेवेंथ onomatopoeia. ये मुख्य सात प्रकार के figureofspeech हैं जो कि एग्जाम्स में अक्सर पूछे जाते हैं। इन सात काइंड्स का आपको अच्छी तरह से इसकी डिफिनीशन आनी चाहिए और इसके examples आने चाहिए। तो आइए सबसे पहले simile से स्टार्ट करते हैं। पहला figureofspeech है simile. Simile यानी उपमा, हिंदी में इसको कहते हैं उपमा। A simile is a figure of speech that uses comparison between two unlike things. It is done using the words like, as, or so. तो simile, ये जो figureofspeech है, जब ये यूज़ होता है तो कुछ वर्ड्स आते हैं जैसे लाइक, एज या सो। जैसे my mother is like the god, मेरी माँ भगवान की तरह है, यानी मदर की तुलना की गई है भगवान से। सेकंड examples है this man is as brave as a lion. यहाँ पे देखिए इस आदमी की तुलना की गई है शेर से कि यह आदमी शेर की तरह से बहादुर है। तो इस तरह से जब हम उपमा देते हैं किसी को, किसी से तुलना करते हैं तो simile होता है। ये figureofspeech होता है तुलना करने के लिए, लाइक, एज और सो का प्रयोग करते हैं।
आइए जानते हैं second figure of speech metaphor के बारे में। A metaphor is a figure of speech that uses comparison between two unlike things. These two things must have one thing in common, but it is done without using the words like, as or so. तो metaphor भी simile की तरह ही होता है, उपमा दी जाती है, लेकिन इसमें लाइक, एज और सो इन शब्दों के प्रयोग नहीं होते हैं। जैसे our soldiers are lion, हमारे जवान शेर हैं। तो यहाँ पे देखिए लाइक या सो का प्रयोग नहीं हुआ, सिर्फ लिखा गया our soldiers are lion. Second है the camel is the ship of desert, और तीसरा है लाइफ is a dream. तो इसमें आप देख रहे हैं our soldiers are lion, हमारे जवान शेर हैं। Second, the camel is the ship of desert, camel रेगिस्तान का जहाज है। और third one, life is a dream, life एक स्वप्न है। तो इसमें देखिए दो डिफरेंट थिंग्स की तुलना की गई है। जो सोल्जर्स हैं उनको बताया गया है लायन, कैमल को बताया गया है शिप यानी जहाज, और लाइफ को बताया गया है ड्रीम। इसलिए ये metaphor figureofspeech है। अब हम लोग देखते हैं तीसरे figureofspeech personification के बारे में। ये जो अलंकार है, personification is a figure of speech where human qualities are given to objects और ideas. These qualities may be emotions, desires, sensation, gestures and speech. तो personification जो है, व्यक्तिकरण, एक ऐसा अलंकार है जिसमें जो इंसानों की क्वालिटी होती है, ह्यूमंस की क्वालिटी होती है, वो किसी ऑब्जेक्ट्स को या किसी विचार को दे दिया जाता है। जैसे the moon smiles at us, चंद्रमा हमारे ऊपर हंसता है। यहाँ पे चंद्रमा की जो क्वालिटी बताई गई है ह्यूमन वाली बताई गई है। इसी तरह the stars danced in the moonlit sky, जो सितारे हैं, तारे हैं, वे डांस किए, नृत्य किए चांदनी आकाश में। तो यहाँ पे जो मून की क्वालिटी है वो इंसान की क्वालिटी डांस को बताया गया है, इसलिए ये figureofspeech personification होगा।
Figure of speech की जो फोर्थ काइंड है, चौथी प्रकार है, वो है hyperbole. Hyperbole को हम अतिशयोक्ति अलंकार भी कहते हैं। Hyperbole is a figure of speech where in we overstate any statement. It is done for expressing something forcefully and clearly. यानी किसी भी चीज़ को जब हम बढ़ा चढ़ाकर पेश करते हैं तो hyperbole figure of speech होता है। जैसे the river of blood flooded in the war, यानी युद्ध में जो नदी थी वो खून से भर गई। तो इसमें ये भी बहुत अतिशयोक्ति है। You are brighter than the milk, तुम इतने ब्राइट हो, चमकीले हो, यानी मिल्क से भी ज़्यादा चमकीले हो। यहाँ पर भी देखिए अतिशयोक्ति है, hyperbole है। His brain is the size of a pea, उसका दिमाग मटर के दाने के बराबर है। यहाँ पर भी hyperbole है। आइए जानते हैं fifth figure of speech apostrophe के बारे में। इस figure of speech की क्वालिटी ये है कि इसके लास्ट में या वर्ड के बाद apostrophe मार्क लगा रहता है। An apostrophe is a figure of speech in which some absent or non-existent person or thing is addressed as if present and capable of understanding. It is an exclamatory figure of speech as exclamation is used in it. जैसे life, I can not understand you, जीवन मैं तुम्हें नहीं समझ सकता। Second example, why don't you ever work you stupid mobile. अब देखिए मोबाइल यहाँ पे नॉन एग्जिस्टेंट है, इसमें प्राण नहीं है, लेकिन इसको भी हम संबोधित कर रहे हैं और लास्ट में एक्सक्लेमेशन मार्क लगा रहे हैं। तो ऐसे figure of speech जहाँ पे यूज होते हैं जिस प्रोज या पोएट्री में, तो इसको apostrophe figure of speech कहते हैं। तो आपने देखा apostrophe figure of speech जिसमें एक्सक्लेमेशन मार्क यानी विस्मय बोधक चिन्ह लगा रहता है, ऐसे figure of speech को apostrophe कहते हैं। आइए अब सिक्स figure of speech यानी अलंकार oxymoron यानी विरोधाभास के बारे में जानते हैं। An oxymoron is a figure of speech containing words that seem to contradict each other. That is, one word says one thing and the other word says the other thing. तो इसमें जो दो शब्द होते हैं वे एक दूसरे के विरोधी होते हैं, विलोम होते हैं।
इसलिए गद्य की या काव्य की, प्रोज की या पोएट्री की शोभा बढ़ जाती है। जैसे this is an open secret, यह एक खुला रहस्य है। खुला भी है, रहस्य भी है। ये देखिए दोनों कंट्राडिक्ट कर रहे हैं। All the girls agreed to disagree, सारी लड़कियाँ इस बात पे सहमत थीं कि वे असहमत हैं। They are clearly confused in their decisions, वे सभी लोग कंफ्यूज हैं अपने डिसीजन में क्लियरली। तो यहाँ पे क्लियरली और कंफ्यूज दो अलग-अलग मीनिंग्स दे रहे हैं। तो इस तरह से आप oxymoron में देखते हैं दो विपरीत शब्दों को, जिससे कि प्रोज की या पोएट्री की शोभा बढ़ जाती है। इसी को oxymoron कहते हैं। आइए जानते हैं सेवेंथ figureofspeech, यानी सातवां जो अलंकार है, onomatopoeia. Onomatopoeia is defined as a word which imitates the natural sound of a thing, that is, it is a word which is sound of that thing. यानी जब काव्य की यानी पोइट्री की या प्रोज गद्य की शोभा बढ़ाने के लिए उस वस्तु का, उस व्यक्ति का, उस पक्षी का, उस इंसेक्ट का, जो भी प्राणी है, उसके साउंड को जब हम यूज करते हैं शोभा बढ़ाने के लिए, तो उसे onomatopoeia figureofspeech कहते हैं। जैसे the buzzing bee flew inside, जो बी है, मधुमक्खी है, उसकी जो साउंड है उसको बज कहते हैं, बजिंग कहते हैं। इसी तरह the small cat said mew mew, छोटी बिल्ली बोली म्यू म्यू। तो यहाँ पर देखिए जानवर का और इंसेक्ट का जो बोली है उसको जब हम यूज़ करते हैं प्रोज या पोएट्री में तो उसे onomatopoeia कहा जाता है। आइए अब क्विक रिव्यू करते हैं figureofspeech का जो अब तक हमने पढ़ा, अलंकार का यानी figureofspeech का। पहला simile, जिनमें लाइक, एज या सो का प्रयोग करते हैं, कंपैरिजन करते हैं टू अनलाइक थिंग्स का। सेकंड metaphor, इसमें भी कंपैरिजन करते हैं लेकिन एज, सो और लाइक का प्रयोग नहीं करते। personification यानी व्यक्तिकरण, जब निर्जीव चीज़ों की तुलना की जाती है सजीव चीज़ों से तो personification figureofspeech होता है। hyperbole यानी अतिशयोक्ति, यानी जब कोई चीज़ हम अतिशयोक्ति के रूप में बोलते हैं, लिखते हैं, तो उसे hyperbole figureofspeech कहते हैं।
इसके बाद apostrophe, apostrophe एक figureofspeech है जिसमें figureofspeech का प्रयोग करते हैं apostrophe के रूप में। छठवां है oxymoron यानी विरोधाभास, और लास्ट है onomatopoeia यानी जो साउंड्स होती है इंसेक्ट्स की, किसी जानवर की, इंसानों की, जब उसका प्रयोग हम अपने प्रोज या पोइट्री में करते हैं तो उसे onomatopoeia figureofspeech कहते हैं। तो इस चीज़ को आप बहुत ध्यान से देखेंगे, इसको कॉपी में नोट करेंगे और जितने examples दिए गए हैं उसको कॉपी में नोट डाउन करेंगे, याद करेंगे, ताकि आपकी परीक्षाएँ अच्छे से आपको मार्क्स मिल सकें। आइए आपको figureofspeech याद करने का एक ट्रिक बताते हैं। Shampoo, S H A M P double O, shampoo, इसको आप याद कर लीजिए। यहाँ पे शैम्पू में S is stand for simile, H hyperbole, A apostrophe, M metaphor, P personification, O oxymoron और जो सेकेंड ओ है onomatopoeia. इस तरह से आप बहुत आसानी से figureofspeech को याद कर सकते हैं, उसके काइंड को याद कर सकते हैं। डिफिनीशन इस वीडियो को देखकर याद करें और ये जो ट्रिक है शैम्पू, इसको आप याद करके figureofspeech के काइंड्स बहुत आसानी से याद कर सकते हैं। Happy learning.